एक student ने क्वाचिन बूचा कि Sir handwriting कैसे सुतार है सर मेरी handwriting अच्छी नहीं है और जिसके कारण मेरी number कमाते हैं मैं परक्षा में अच्छा performance नहीं कर पाता हूँ और मेरे number और बच्चों के picture कमाते हैं तो मैं क्या करूँ ऐसे ही बिरसन आप सभी के भी हो सकते हैं अगर आप student हो या कहीं किसी office में काम करते हूं अगर आपकी handwriting सही नहीं है तो साइद आपको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता होगा तो handwriting एक ऐसा tool है जिसकी help से आप जल्दी से success पासकते हैं अगर आप student हैं तो आपकी handwriting अच्छी होना बहुत जरूरी है क्योंकि handwriting अच्छी होने से ही हम copy पर अच्छा लिख पाते हैं और जिससे क्या होता है कि हम उसे पढ़ने में भी हमें आसानी होती है वो जब exam होते हैं तो exam में handwriting के ही number मिलते हैं handwriting अगर आपकी अच्छी है सही लिखा है साफ सुत्रा लिखा है तो आपको number ज्यादा मिलने की संभावना है आईगे इस वीडियो में हम जानते हैं कि handwriting को कैसे सुधार सकते हैं अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेट करके जरुवता हैं कि आपकी handwriting कैसी है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो पहली टिप्स है डेली एक पेज लिखना है कुछ भी हो जाए किसी भी इस तहती में आपको डेली एक पेज लिखना है परड़े का एक नियम बना लीजिए कि मुझे एक पेज डेली लिखना है अगर आप एक नियम बनाते हैं तो आपका जो लिखने की कला है या जो आपका handwriting skill है वो आपके बढ़ जाएगी क्योंकि इसमें आप एक पेली समय दे रहे हो तो जो दोस्ती tips है use the right tools tools से मतलब है कि आप जब writing कर रहे हैं तो आपको सही ink pen का यूज़ करना ज़रूरी है जैसे आपका ink pen होगा या पर आपका जो page है या जो आपकी coffee है जो भी चीज़ें आप यूज़ कर रहे हैं वह एक दम सही होनी चाहिए आप ऐसा pen यूज़ करें जिसे पकड़ने में आपको आसानी हो आपको ज़्यादा उसे tight ना पकड़ना पड़े आपको उसे पकड़ने में और उससे लिखने में आपको आसानी हो ऐसा पैन आप यूज करें जो तीसी टिफ्स है Maintain Proper Posture and Grip जो भी आप लिख रहे हैं तो अब जिस इस्थती में हैं वो इस्थती आपकी कैसी है आपका बैठने का तरीका कैसा है आपका पोस्चर कैसा है वो पकड़ने का ग्रिप तरीका कैसा है यह आपका सही होना चाहिए तो पहले तो बैठने का पोस्चर आप सुधार हो और पैन को पकड़ने का ग्रिप पिल्कुल लूच पकड़ना है आराम से पकड़ना है कि आपको लिखने में आसानी हो तो इससे क्या होगा कि आपकी जो राइटिंग इसके लिए वो बढ़ जाएगी तो चोथी टिप्स की बात करते है इस्टार्ड विथ बारम अप एक्सरसाइस अब जो भी आप लिखना स्टार्ट करने वाले हो एक जाम के पहले हैं कोई भी राइटिंग करने वाले हो जिस हाँ से आप लिखने वाले हो उसके क्या कर लो उसकी एक्सरसाइस कर लो बारम अप कर लो इस्ट्रैचिंग कर लो और हैंड रूटेशन कर लो फोन ask कर लो इससे क्या होगा कि आपका जो हाथ है उसको गब डेडर सर्कुलेशन उबढ जाएगा और उससे क्या हो कि आपको जल्दी आप ठकोगे नहीं और जल्दी आप आराम से लंबे समय तक अच्छी राइटिंग लिख सकते हो पांच वी टिप्स की बात करते हैं फोकस ओन लेटर फॉर्मेशन तो जो आप लेटर लिख रहे हैं जो भीं आप capital लेटर या स्मॉलिटर जो भी आप लिख रहे हैं उनकी फॉर्मेशन पर ध्यान देना है यह वो एदव सही-सही बननी चाहिए कहा मैं capital के उजजद करना ह। कहां स्मॉलिटर के उजजद करना है कहां बड़ा लिखना, कहां छोटा लिखना इस पर आपको ध्यान देना है और इस फ़र्मिशन को एक दर सही तरीगे से बनाना है इस पर ज़्यादा फोकस करना है इससे आपके अच्छी राइटिंग हो सकती है छटवे टिप्स है Maintain, Consistent, Size and Spacing जब आप लिख रहे हैं तो उसमें आपको Maintain करना पड़ेगा कि आपका जो अक्छर है, वर्ड है उसका Size एक सा रहे उसके बीच में जो Space है, वो एक सा रहे इन दो चीजों पर आपको गौर करने की ज़रूरत है आप Daily Practice करोगे ना तो उससी क्या होगा कि जो आपका वर्ड है, उसका Size भी ध्यान रखोगे Size आपका एक सा जाना चाहिए Small Letter तो एक सा जाना चाहिए, Capital Letter तो उसका Size अलग होना चाहिए उनके बीच में जो Space है का ध्यान देना बहुत ज़रूर ही है Same tips है Experiment with Different Styles आप जो Writing लिख रहा है हो, उसमें आप Style को Change करते जाईए क्योंकि जिस प्रकार ABCD की Style होती है चार प्रकार की ABCD होती है उसी प्रकार आपको जो लिखना है उसमें आपको Style में Change करते हो लिखता है आपकी Style किस प्रकार की क्योंकि समी बच्चों की Writing अलग-अलग होती है Handwriting तो आपको अपनी Handwriting किस Style में अच्छी लग रही है उसी Style में आपको लिखना है जिससे कि आपकी Writing बहुत बढ़िया हो और आपकी Handwriting इंप्रूब हो तो यह कुछ tips हमने आज इस वीडियो में जानी है कि कैसे अपनी Handwriting स्किल को इंप्रूब कर सकते है तो इसमें कुछ tips हैं जो आपने इसमें जानी है चलिए एक बार उन्हें जान लेते हैं पहला है Daily Write a One Face Second, Use the Right Tools Third, Maintain Proper Posture and Grip Third, Start with Barm Up Exercise Fifth, Focus on Letter Formation Sixth, Maintain Consistent Size and Spacing And Seven, Experiment with Different Styles अब आप कमेंट करके बताएं कि आप इनको फॉलो करने वाले हो तो इसमें Yes, कमेंट करना है Thank you, फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में